जब मुद्य नहीं होते हैं, दारीद्य होता है, कुछ समस्कार भरे पड़े होते हैं, अहंकार सात्वे आस्मान पर पहुंचा होता है, तब जाकर के किसी की मां को गाली देने की हिम्मत आती है भाईया आज मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है, आज आजी के इतने साल जिनों ने राज किया, उस पहर्टी के जिम्मेबार लोग मोदी के साथ भिड़ने के भिड़ाएं, मोदी पर हमला बनने के उनके सारे सस्त्रा नाकाम हो गए, तो आब मोदी की मां को गाली दे रहे हैं, मोदी की मां को बदनाम कर रहे हैं, जिस मां को राजनीची का रह मालूम नहीं है, जो मां अपनी पूजा पार घर में, अपनी भगवान के स्परण में समय बिता रही है, उस मां को राजनीची में गशीट के लाए, कॉंग्रिस के लोग, मोदी से मुकाबला करने के आपके ताकत नहीं है, पिछले 17-18 साल से सीनात तान करके, आपको एक-एक मौके पर चुनोती देता आया हूँ, और और आपको पराजित करके आया हूँ, और आप, यहां तक पहुँच गए हैं, माँ को किसीट के ले आते हैं, अरे यहां भी चुनाव लरने वाले लोग भी एक दूसरे के माँ की चर्टा नहीं करते होंगे, करते हैं क्या? क्या कॉंगेस को शोभा देता हैं क्या? उनके नेता को शोभा देता हैं क्या? मैं सभी माताओं बेहनों को कहना चाहता हूँ इस प्रकार की भाशा बोलने वाले और किसी माँ को अंदर घसीतने वालों लोगों को जड़बा तोड जवाब माताओं बेहनों ने देना चाहिए ताकि कभी किसी माँ को बिच में लाने की हिम्मत न करे